अच्छा बच्चों, कल हमने क्वाशियोरकोर रोग के रोकथाम के उपाय के बारे में पढ़ा। अब हम मैरसमस रोग के बारे में जानकारी लेते हैं। मैरसमस रोग ये भी protein की कमी के साथ ही होता है। जब भोजन में protein की कमी के साथ साथ यदि शरीर में या हमारे पोषण में पर्याप्त ऊर्जा की कमी आ जाती है, जब protein के साथ साथ पोषण में पर्याप्त ऊर्जा की कमी आ जाती है तो उस रोग को मैरसमस रोग कहते हैं। अब मैरसमस रोग है, इसमें क्या लक्षण हैं? इस रोग के अंदर पहला लक्षण है कि शरीर जो है वो सूख कर दुर्बल और कमज़ोर हो जाता है। शरीर सूख कर दुर्बल कमज़ोर हो जाता है, बच्चा केवल मात्र हड्डियों का कंकाल सा ही दिखाई देता है। नंबर दो, आंखें कांतिहीन और अंदर धसी हुई सी यानी कि दिखाई देने लग जाती हैं। तो इस रोग के उपाय क्या हैं रोकथाम के लिए? इसकी रोकथाम का पहला जो उपाय है वो यही है कि protein की कमी से होता है ये रोग, इसलिए जितने भी बच्चे हैं या किशोर हैं या गर्भवती महिलाएं हैं उनको प्रचुर मात्रा में protein युक्त भोजन का सेवन करना चाहिए। दूसरा है कि चिकित्सक से परामर्श लेनी चाहिए। Protein कुपोषण के अंतर्गत दो यानी कि रोग अपन ने पढ़े, पहला पढ़ा क्वाशियोरकोर, दूसरा आता है मैरसमस रोग। अब हम पढ़ते हैं खनिज कुपोषण। खनिज कुपोषण, खनिज भी हमारे शरीर के संचालन के लिए सुचारू रूप से कार्य करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इन खनिजों की यदि शरीर में कमी आ जाती है तो उसकी कमी से शरीर में रोग उत्पन्न हो जाता है। और कुछ प्रमुख जो खनिज हैं उनके बारे में हम देख रहे हैं कि उनकी कमी से शरीर में क्या प्रभाव पड़ता है। उसमें सबसे पहले लौह तत्व लेते हैं, आयरन। लौह तत्व या आयरन की कमी से रक्तहीनता, रक्तहीनता खून की कमी जिसे अपन कहते हैं, रक्ताल्पता भी कह देते हैं। तो लौह तत्व की कमी से रक्तहीनता रोग हो जाता है, जिसके कारण से चेहरा जो है वो पीला सा पीला पड़ जाता है, पीला पीला दिखाई देने लग जाता है। इसी प्रकार से कैल्शियम है, कैल्शियम भी हमारे शरीर के अंदर हड्डियों के लिए बहुत ज़रूरी है, हड्डियों को मजबूत बनाता है। यदि शरीर के अंदर इसकी कमी हो जाती है तो हड्डियां कमज़ोर बन जाती हैं, हड्डियों पर जरा सा दबाव आता है, हड्डियां टूट जाती हैं। इसलिए अपन कह सकते हैं कि कैल्शियम की कमी से हड्डियों की प्रकृति भंगुर हो जाती है, अनचाहे स्थान से टूट जाना।
आयोडीन, तीसरा है आयोडीन खनिज तत्व। आयोडीन की कमी से थायराइड ग्रंथि की क्रिया जो है वो स्लो पड़ जाती है, मंद पड़ जाती है, जिससे थायरोक्सिन हार्मोन का स्रवण कम हो पाता है। और थायरोक्सिन हार्मोन का जब स्रवण कम होता है तो ऐसी स्थिति के अंदर गलगंड या घेंगा रोग हो जाता है, जिसे हम गोइटर रोग के नाम से भी जानते हैं। इसलिए नमक, आयोडीन युक्त नमक का ही सेवन करना चाहिए ताकि ये गलगंड रोग या घेंगा रोग जो है इसे बचा जा सके। इसलिए हम कह सकते हैं कि कुछ इनकी खनिज जो हैं उनका हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान होता है, बहुत लाभदायक होते हैं। उनकी कमी से पूरे शरीर की क्रियाशीलता प्रभावित हो जाती है।